नमस्कार दोस्तों, जीएस स्पेशल सीरीज में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। तो आज हम बात करने वाले हैं national institute ranking framework ranking के बारे में। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि सरकार पिछले कई सालों से NIRF रैंकिंग निकाल रही है हमारे भारत में जो उच्च शिक्षण संस्थान है उनकी रैंकिंग को लेकर। दरअसल भारत भारत सरकार का मकसद ये था कि जो हमारे हायर एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स हैं उनको हम रैंकिंग प्रोवाइड करें ताकि उनके अंदर कॉम्पिटिटिवनेस बढ़े और वर्ल्ड लेवल पे भी वो जाके अपने आप को स्थापित कर सके। तो इसके बारे में कुछ बेसिक डिटेल जानने से पहले आइए कुछ हम इसका इतिहास जान लेते हैं। तो सन 2015 में पहली बार NIRF रैंकिंग को शुरुआत की गई, जिसमें ये सोचा गया कि हम कैसे करके, कैसे भी करके कॉम्पिटिटिवनेस को बढ़ाएंगे ताकि जो ओवरऑल रैंकिंग, जो हमारी वर्ल्ड रैंकिंग निकलती है, जैसे क्यूएस वर्ल्ड रैंकिंग होती है, यूनिवर्सिटी की रैंकिंग्स होती हैं, टाइम्स यूनिवर्सिटी रैंकिंग होती है, तो उनमें भी जाके अपने आप को हम स्थापित कर सके। इसके लिए पहले इंटरनल कंपटीशन बढ़ाना पड़ेगा। साथ ही साथ सरकार ने देखा कि जो ये इंटरनेशनल रैंकिंग्स हैं ये काफ़ी सब्जेक्टिव होती हैं और इस वजह से कहीं ना कहीं इंडियन, जो इंडियन यूनिवर्सिटीज़ हैं वहाँ पर कंपटीशन नहीं कर पा रही हैं। तो 2015 में इसकी शुरुआत होती है मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के अंतर्गत। इस साल 2022 में इसका अगला वर्जन लॉन्च किया गया हमारे जो एजुकेशन मिनिस्टर हैं श्री धर्मेंद्र प्रधान जी द्वारा। तो चलिए इसके बारे में थोड़ा सा और जानते हैं। तो बेसिकली जो आपका ये रैंकिंग है NIRF रैंकिंग, ये पांच पैरामीटर्स पर नापा जाता है। इसमें teaching, teaching learning resources, resource, professional practice, साथ ही साथ ग्रेजुएशन, ग्रेजुएशन के बाद आउटकम्स कितने आ रहे हैं, पीयर परसेप्शन कितना है, आउटरीच कितनी है और इंक्लूसिविटी कितनी है, इन सब चीज़ों को लेके यहाँ पर हम डिस्कशन करते हैं। साथ ही साथ इसमें 11 कैटेगरीज होती हैं जिनमें अलग-अलग कैटेगरीज में हम इनको रैंक प्रोवाइड करते हैं। तो एक ब्रीफ ले लेते हैं। तो हमारा ब्रीफ ये है कि अगर हम टॉप परफॉर्मर्स की बात करें ओवरऑल रैंकिंग में, तो सबसे पहले देखें तो रैंक 1 पे पिछले 4 सालों से लगातार आईआईटी मद्रास बना हुआ है विदाउट एनी चेंज, यानी कि पिछले 4 सालों से लगातार आईआईटी मद्रास टॉप पोजीशन को होल्ड किए हुए हैं। सेकंड नंबर पे एज यूजुअल आईआईएससी बेंगलोर, जो पिछले साल भी इसी पोजीशन पे था। थर्ड पे आईआईटीज। और अगर हम लिस्ट को ध्यान से देखें तो लगभग लगभग 10 में से 8 जो है हमारे आईआईटी इंस्टीट्यूट्स हैं, इन जो इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजीज हैं अलग-अलग शहरों की। तो उसके बाद अगर हम स्पेसिफिकली आते हैं इंजीनियरिंग कैटेगरी में, तो आईआईटी मद्रास यहाँ पर क-, किसी भी रैंकिंग में कोई भी चेंज नहीं हुआ है पिछले साल से। अगर हम मैनेजमेंट में देखें तो मैनेजमेंट में टॉप 3 पोजीशन को वही जो पिछले साल होल्ड की थी उन्होंने ही होल्ड किया है, लेकिन उसके नीचे वाली कैटेगरी में आईआईटी दिल्ली फोर्थ पोजीशन पे प-, अ, बढ़ा है और जो आपका कोझिकोड है वो फिफ्थ पोजीशन पे डाउन आ गया, यानी कि इन्होंने अपनी जो प-, पोजीशंस है वो चेंज की है मैनेजमेंट के क्षेत्र में। अगर हम यूनिवर्सिटीज़ की बात करें तो आईआईएससी बेंगलोर ने फर्स्ट रैंक को इसमें होल्ड किया है, लेकिन यहाँ पर स-, देखने वाली बात यह है कि जेएनयू भी आपका सेकंड पोजीशन बना हुआ है, लेकिन जामिया ने 3 पोजीशंस की छलांग लगाकर थर्ड रैंक को यहाँ पर हासिल किया है। तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन पॉइंट ऑफ व्यू से हैं वो जामिया और जादवपुर यूनिवर्सिटी हो जाते हैं, क्योंकि इन्होंने काफ़ी लंबी छलांग लगाई है। जामिया ने तीन रैंकिंग की और जादवपुर यूनिवर्सिटी ने चार रैंकिंग की लगाई है। अगर हम कॉलेजेस की बात करें तो मिरांडा हाउस ने टॉप पोजीशन होल्ड कर रखी है पिछले साल की तरह ही, लेकिन यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है कि जो हिंदू कॉलेज है आपका, इसने लगभग लगभग सात पोजीशन की, जो सात रैंकिंग की है वो छलांग लगाकर इस सेकंड पोजीशन पर पहुंच गया है। प्रेसिडेंसी कॉलेज आपका चार रैंकिंग की छलांग लगाकर थर्ड पोजीशन पर पहुंच गया है। तो उसके बाद दोस्तों ये हमारा <coughs> एक बेसिक टॉप परफॉर्मर्स का एक ओवरव्यू था। अगर हम उसके बाद डाटा देखें तो इस पूरी स्लाइड में, पूरी पीडीएफ में आपको डाटा मिल जाएगा, कंपैरेटिव डाटा मिल जाएगा 2020 का, 2021 का और 2022 का। तो आप इस, इस डाटा के साथ जा सकते हैं, इसको रिवाइज कर सकते हैं। हमारे टेलीग्राम चैनल से इसकी पीडीएफ आपको एक्सेसिबल हो जाएगी, वहां से जाइएगा, इसको पढ़िएगा, आपके लिए चीज़ें आसान हो जाएंगी। तो NIRF रैंकिंग से हमारे फ़ायदे क्या क्या होंगे? तो बेसिकली फ़ायदा जो हमारा होगा वो यह होगा कि हम अपने आप को <coughs> अपने आप को वर्ल्ड लेवल पे कॉम्पिटिटिव बना पाएंगे, अपनी यूनिवर्सिटीज़ को हम इतना अच्छा बना पाएंगे कि कहीं ना कहीं जो हमारे जो टैलेंट्स हैं, जो ब्रेन ड्रेन हो रहा है, उनको हम रोक पाएँ। साथ ही साथ हम एक क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड करा पाएँ ताकि बेटर स्किल्स के साथ हमारे स्टूडेंट्स एम्प्लॉयड हो सकें। और जो ये जॉबलेस एम्प्लॉयमेंट, जो, जो कह रहे हैं ना जॉबलेस ग्रोथ चल रही है इंडिया की, इसके, इसके हम साइकिल को तोड़ पाएँ। तो ये कुछ हमारे बेसिक मोटो हैं हमारे NIRF रैंकिंग को निकालने के। एक बेसिक डिफरेंस है हमारा शंघाई, शंघाई इंटरनेशनल के जो डाटा निकल रही है और इंडिया की जो डाटा निकल रही है वो ये कि NIRF रैंकिंग अभी शुरुआत में सिर्फ इंटरनल यूनिवर्सिटीज़ को ही रैंकिंग प्रोवाइड कर रहा है, लेकिन शंघाई, जो शंघाई रैंकिंग्स निकलती हैं वो फर्स्ट ईयर से ही अपना इंटरनेशनल रैंकिंग्स को निकाल रहे हैं। बट इंडिया का भी विजन है कि हम धीरे धीरे NIRF रैंकिंग को वर्ल्ड लेवल पे ले जाएं और फिर वहां पर कंपीट कराएं, लेकिन उससे पहले अपने इंस्टीट्यूट्स को भी हमें उस लेवल तक पहुंचाना होगा, एक कॉम्पिटिटिव माहौल में पहुंचाना होगा। तो चलिए, ये हमारे कुछ बेसिक्स, बेसिक डिटेल्स थी। साथ ही साथ ये कैटेगरी, अलग-अलग कैटेगरीज में मैंने आपके लिए चार्ट प्रोवाइड कर दिया है। एक बार इससे गो थ्रू होइएगा और अ, समझने की कोशिश करिएगा कौन-कौन से क्या-क्या पोजीशन पे हैं, इसमें आपको काफ़ी मदद मिलेगी। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो काफ़ी नॉलेजफुल रहा होगा आपके लिए, आपको काफ़ी चीज़ें समझ में आई होंगी। इसकी पीडीएफ हमारे टेलीग्राम चैनल से आपको मिल जाएगी, जरूर देखिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you, have a nice day.